नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। बात राजनीति की करते हैं और शुरुआत करते हैं नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav को लेकर के। काफ़ी लंबे वक्त के बाद जिस तरीके से tejaswi yadav जब वापस आए हैं तो अपनी पार्टी की जनाधार तो बचाने में लगे ही हैं, लेकिन अब साफ तौर पे पार्टी ने अपना रुख अख्तियार कर लिया है कि वो आगे क्या कुछ कहना चाहती है। सब कुछ हम बताएंगे क्या कुछ है, लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे कि एक बार हमारे कैमरामैन राजद के उस ट्विटर को दिखाए जिसमें तेजस्वी को लेकर के बातें कही गई है, साफ कही गई है, जिस शब्दों में कहा गया है। दरअसल ये वो ट्वीट है और इस ट्वीट में एक तस्वीर बनाई हुई है और इस तस्वीर में लिखा हुआ है, कर लिया है विचार, हमें चाहिए तेजस्वी सरकार। साफ शब्दों में जिस तरीके से महागठबंधन को लेकर के बातें चल रही थी कि महागठबंधन आखिर किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी, इसके साथ साथ बात यह भी चल रही थी कि congress, हम और उसके बाद राजद, ये लोग क्या कुछ करेंगे। हालांकि जिस तरीके से पार्टी को लेकर के, महागठबंधन को लेकर के सबका अलग-अलग अपना रुख था, उसके बाद जो साफ तस्वीरें उभर के आई है वो तेजस्वी को लेकर के आई है। तेजस्वी की सरकार सब चाहते हैं। राजद का जो ये जिस तरीके से ट्वीट हमने देखा, इस ट्वीट में साफ शब्दों में लिखा हुआ है। लेकिन अगर बात करें पोस्टर वार की, तो जिस तरीके से आज ये पोस्टर आया, उससे पहले एक और तस्वीर हम आपको दिखाते हैं। दरअसल ये वो तस्वीर है nitish kumar को लेकर के। इस तस्वीर में साफ शब्दों में लिखा है, क्यों करे विचार, ठीक है तो है nitish kumar. और ठीक है शब्द ने जिस तरीके से राजनीति के गलियारों को हिला दिया है, उसके बाद से ये साफ शब्दों में कहा जा रहा है कि आखिर ठीक है क्यों है, इसे ठीक क्यों नहीं कह सकते। क्राइम का जो ग्राफ है वो बढ़ता जा रहा है। अगर बात करें यहाँ के सूबे के जो प्रशासन के मुखिया हैं, वो हमेशा अपनी कार्रवाई में लगे हुए हैं, वो हर जगह रातों में भ्रमण करते हैं, सरकार को दुरुस्त करने में लगे हैं। सरकार बातें करती हैं कि हम वो हर चीज़ सही कर रहे हैं, हम विकास के साथ काम कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद ठीके क्यों है? सवाल हम भी करते हैं कि आखिर ठीके क्यों है, ठीक क्यों नहीं है। लेकिन जिस तरीके से सब पार्टी की बात करें या फिर राजद को खास करके लेके चले, और नेता प्रतिपक्ष ने इस ठीके को बहुत ही अच्छे से लताड़ा है। इस ठीके शब्द पे उन्होंने साफ शब्दों में जिस तरीके से कल भी हमने देखा जब तेजस्वी ने इसको लेकर के उनकी बातें साफ की, उसके बाद आज भी उन्होंने बोला और आज उन्होंने सुशील मोदी को लेकर के भी कहा। इसके बाद उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि उनकी जो मजबूरी है वो ठीके शब्द पे क्यों ना हो, क्योंकि उन्हें बस मुख्यमंत्री का पद चाहिए। हमारे साथ रणधीरा, हम रणधीरा से बात करेंगे। रणधीरा, ये क्या कुछ तस्वीरें आ रही है, क्या ठीके शब्द बढ़िया है या तेजस्वी की सरकार?
जी निर्भय, जैसा कि ये पोस्टर अचानक से सोमवार को आया, जदयू के कार्यालय के बाहर लगा कि क्यों करे विचार, ठीक है तो है nitish kumar, इसको लेकर के कई एंगल से व्याख्या हुई और इस पे कुछ राजनीतिक जानकारों का मानना ये भी है कि nitish kumar आगामी चुनाव में जाने वाले हैं, क्योंकि वो खुद के अपने कार्यों की समीक्षा भी कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ ये भी खबरें आ रही हैं कि इस बार bjp नया मुख्यमंत्री कैंडिडेट प्रोजेक्ट भी कर सकता है। इसको लेकर के जदयू के साथ साथ सीएम नीतीश भी खुद सदमे में हैं। ऐसे में वे पोस्टर जारी करके कहीं ना कहीं ये जरूर जाहिर कर दिया है कि अब जदयू में यहाँ कोई स्पेस नहीं है, इसलिए ठीक है तो है nitish kumar का नारा दिया है। हालांकि अगले ही दिन यानी कि मंगलवार को राजद ने भी एक पोस्टर लगाया और उसमें लिखा हुआ था क्यों न करे विचार जब बिहार है बीमार। तो कहीं ना कहीं राजद के तरफ से ये अचानक से पोस्टर आया तो ये माना गया कि अभी से ही विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं, क्योंकि अभी एक साल चुनाव में बाकी हैं जो विधानसभा का चुनाव है। हालांकि अभी से राजनीतिक पार्टियां अपने नारे और पोस्टर के साथ सियासी सरगर्मी तेज कर दी है, तो कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि अब राजद और जदयू जमीनी स्तर से चुनाव को उठा लिए और चुनाव के सरगर्मी को तेज कर दी है। लेकिन ऐसे में जो तेजस्वी को लेकर के राजद की तरफ से ये ट्वीट आया है, लगभग नौ पंक्ति का एक कविता पोस्ट की गई है जिसमें सभी तरीके से खुद सीएम नीतीश के जो भी कारनामे हैं, यानी कारनामे कहें तो प्रशासन की लापरवाही या फिर हत्या बलात्कार या फिर क्राइम को लेकर के जितनी भी घटनाएं हैं सभी को रेखांकित की गई है और उस चीज़ों को सम्मिलित करते हुए नौ पंक्ति की कविता लिखी गई है। और इसके साथ ही जो तस्वीर है उसमें लिखा गया है कि हमें चाहिए तेजस्वी की सरकार। तो कहीं ना कहीं ये बड़ी बात है निर्भय कि राजद अब खुल करके ये प्रोजेक्ट करने लगा है कि वे भी मुख्यमंत्री का चेहरा नीतीश nitish kumar के खिलाफ में tejaswi yadav होंगे। तो कहीं ना कहीं ये बड़ी बात।
बिल्कुल, जिस तरीके से रणधीरा, मैं आपको रोकूंगा, जिस तरीके से रणधीरा ने अगर बात की है कि उस कविते में, कविता जो आया है वो नौ पंक्तियों की कविता है, मैं एक बार बोलूंगा कि आप उनको दिखाएं उस कविता में क्या कुछ है। और मैं दर्शकों को बता दूं, दरअसल वो जो कविता है वो काफ़ी लंबी कविता है। उस कविता में लिखा हुआ है कि क्यों ना करे विचार, गड़बड़ है nitish kumar, हर दिन हो रही है हत्या, लूट और बलात्कार, क्यों ना करे विचार, पलटी मार है nitish kumar, जनादेश लूट लिया सरे बाजार, चल रही है हा, चल रही है हवाला हलाल की सरकार, स्थापित हो गई राक्षस सराज। इसके अलावा अगली पंक्ति में लिखा हुआ है कि क्यों ना करे विचार, कुर्सी के लालची हैं nitish kumar, शराबबंदी भी मिल रहा है, शराबबंदी में भी मिल रहा है शराब, चहुओर फैला दिया व्यभिचार, क्यों ना करे विचार, माफिया से मिले हैं nitish kumar. अगली पंक्ति है कि बाजार में मचा है हाहाकार, हर तरफ फैला है अंधकार, भ्रष्टाचारियों से सजा है सुशासनी सर, दरबार, फिर किस मुंह से कहूं सुशासन की सरकार, क्यों ना करे विचार, क्यों ना करे विचार, उसके अलावा एक शब्द उसमें आगे भी जोड़ा हुआ है, बिहार अपराधियों के संरक्षक हैं nitish kumar. इसके अलावा है सृजन, शौचालय, धान सहित 36 घोटाले का भ्रष्टाचार। ये nitish kumar को लेकर के साफ शब्दों में जिस तरीके से उन पे आरोप लगते आए हैं, सृजन घोटाला, इसके अलावा शौचालय घोटाले भी उनके ऊपर आए हैं, धान सहित 36 घोटाले, धान घोटाले भी एक आए थे जिसमें nitish kumar को आरोपी बनाया गया था। हालांकि इस सब मामले हैं, उसके अलावा 36 घोटाले की बात की है। इसके अलावा और मुजफ्फरपुर बालिका कांड का अत्याचार, सब कांड पर लगी है सुप्रीम फटकार, फिर क्यों ना करे विचार, सब गड़बड़ सब गड़बड़ पर मौन है nitish kumar. ये राष्ट्रीय जनता दल के उस पेज पे पोस्ट किया हुआ है और इस पोज, पेज, पेज में वो जो कविता है वो कविता nitish kumar के कार्यकाल को पूरी तरीके से व्याख्यान करती है। 2004 में जिस तरीके से nitish kumar आए, उसके बाद उन्होंने पार्टी की नैया को आगे बढ़ाया, उन, उन्होंने अपनी नैया को आगे बढ़ाया। इसके बाद से वो राजद में गए और फिर वापस उसी नैया पे चढ़ गए जिससे उन्होंने सवारी शुरू की थी। लेकिन उन सबके बाद जो एक साफ पंक्ति में लिखा है कि दल बदलू की बात जिस तरीके से उसमें कहा गया है, बदलने वाली पार्टी की बात की गई है, उसमें ये साफ चीज दिख रहा है। लेकिन इन सबके बीच रणधीरा, मैं फिर आपके पास आऊंगा। एक सवाल आपसे, जिस तरीके से महागठबंधन को लेकर के हर बातें होती रही, कौन होगा महागठबंधन का नेतृत्व करता? अगर बात हम की करें तो हमेशा jitan ram manjhi ने साफ शब्दों में कहा है कि अभी जो है तेजस्वी वो थोड़ा अनुभवहीन है। क्या आपको लगता है कि राजद अपने नैया को आगे बढ़ा के महागठबंधन से अलग हो जाएंगी?
जी निर्भय, अभी तो किसी को नेतृत्व के लिए बातें कहना आ, कहें कि एक तरह से आ, ब, बड़ी बात होगी, क्योंकि पार्टी का रुख यानी कि महागठबंधन का जो रुख अभी स्पष्ट नहीं हो पाया। हालांकि कहीं ना कहीं इस पोस्टर से जरूर स्पष्ट भी हो रहा है कि तेजस्वी की ही सरकार चाहिए, ऐसी एक राजद ने प्रोजेक्ट कर दिया है कि तेजस्वी ही मुख्यमंत्री के चेहरा होंगे। लेकिन इन सब के बीच अगर नारों की बात हो रही है तो खुद आप देख सकते हैं कि जब 2015 का विधानसभा चुनाव था उस समय nitish kumar जब साथ में थे तो पूरे कॉन्फिडेंस में थे और तब नारा दिए थे कि बिहार में बहार हो, नीतीश सरकार हो। यानी कि उस समय जो उनका कॉन्फिडेंस लेवल था वो चरम पे था और वे जानते थे कि जीत हमें हासिल कर ही लेनी है। लेकिन वही लोकसभा चुनाव में जैसे 2019 में आए, इसमें उन्होंने एक नारा दिया, चलो चले, सच्चा है अच्छा है, चलो चले नीतीश के साथ। उसके बाद ये जो नारा आया अभी आ, क्यों करे विचार, ठीक है तो है nitish kumar. तो कहीं ना कहीं यहाँ पे निर्भय मैं बता दूं कि एक ये लग रहा है कि bjp का साथ छोड़ दें, nitish kumar अकेले चुनाव लड़ लें या फिर महागठबंधन में भी शामिल हो जाएं, क्योंकि राजनीति में हर चीज़ें संभव होती हैं और इसमें सही वक्त का इंतजार होता है। तो कहीं ना कहीं राजद इस चीज़ को अभी अंदर खाने में चर्चा कर रहा होगा कि किसे मुख्यमंत्री बतौर प्रोजेक्ट किया जाए। हालांकि अभी जो राजद ने जिस तरीके से मुहर लगाने की काम की है कि हमें चाहिए तेजस्वी की सरकार, तो कहीं ना कहीं अब अगर जदयू शामिल भी होती है महागठबंधन में तो ये देखने वाली बात होगी कि कौन मुख्यमंत्री का चेहरा होगा। लेकिन मांझी ने जो आप बात कर रहे हैं कि मांझी ने जो बयान दिया कि तेजस्वी अनुभवहीन है, तो इस पे शिवानंद तिवारी जो कि राजद के खुद वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने कहा कि मांझी को अधीर नहीं होना चाहिए, सही वक्त का इंतजार करना चाहिए, वो सही वक्त आएगा और मुख्यमंत्री का चेहरा हम लोग मिलकर बैठकर समझकर चुन लिया जाएगा। इस पर मांझी का भी रुख दिखा और अगले ही दिन वे अपने बयान से पलटते दिखे। तो कहीं ना कहीं ये जरूर कह सकते हैं कि सहयोगी जो हैं तेजस्वी के गायब रहने से विचलित हो गए थे, लेकिन अब तेजस्वी जिस तरीके से एक्टिव हो गए हैं, कहीं ना कहीं वो भी चीज़ों को समझ रहे हैं, लिहाजा किसी तरीके की कोई बयानबाजी नहीं आ रही है। लेकिन इन दिनों खुल करके rlsp जो अध्यक्ष हैं upendra kushwaha, उनका जो निशाना है लगातार सीएम नीतीश के तरफ है। तो कहीं ना कहीं अब थोड़ी बहुत तेजस्वी ने महागठबंधन को एकजुट करने की कवायदें शुरू की हैं। जी निर्भय।
साफ शब्दों में कहे कि वक्त है, विचार है, लेकिन सब तैयार हैं। चुनाव जो होने हैं अभी वक्त है उसमें, अगले साल चुनाव होना है, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से सरगर्मियां दिख रही हैं, राजनीतिक गलियारे पूर्ण रूप से कह सकते हैं कि तैयार हो चुकी हैं, क्योंकि जिस तरीके से पोस्टर वार शुरू हुआ है, पोस्टर वार के बाद अब साफ शब्दों में दो पार्टियां जो है, जिसमें एक नीतीश की बात करें तो जदयू जी ने हाल ही में कहा गया है कि पार्टी के सब कुछ वही है, चुनाव होनी है। अगर इस चुनाव की बात करें पार्टी के अंदर, जदयू के अंदर चुनाव होना है और हाल ही में प्रदेश अध्यक्ष का भी चुनाव होना है। इस बीच साफ शब्दों में कहा गया है कि nitish kumar अगर चाहें तो वो अपने अध्यक्ष के चुनाव को पूर्ण रूप से स्वतंत्र रूप से विचार कर सकते हैं किसको लेंगे। तो जदयू की तरफ से पल्ला बिल्कुल साफ है कि वो उसका प्रतिनिधित्व स्वयं के तौर पे भी कर सकते हैं। लेकिन बात अगर महागठबंधन की करें तो महागठबंधन का नैया हालांकि डगमडोल है, लेकिन इसके बावजूद भी जिस तरीके से साफ शब्दों में राजद ने अपना पक्ष रखा है, ये बहुत कुछ बदल सकता है। congress की स्थिति अभी जस की तस है, क्योंकि हाल ही में जो चुनाव चार राज्यों में होने हैं, जिसमें से झारखंड की बात करें तो वहां भी स्थिति उनकी वैसी ही है। बात दिल्ली की करें या फिर हरियाणा की करें, हर जगह उनकी स्थिति लगभग खस्ता हाल है। इन सब के बीच अगर बात बिहार की करें तो बिहार भी अब तक congress के साथ मजबूत नहीं दिख रहा है। bjp की बात करें तो जिस तरीके से bjp को मजबूत बहुमत मिला है, मजबूत सरकार मिली है केंद्र में, उसके बाद उनका हौसला जो है वो पूर्ण रूप से ऊंचाइयों पे है। इसके बाद अब आगे बढ़ने की जिस तरीके से बात हो तो जदयू ने उसके कुछ महत्वपूर्ण हिस्से में, कुछ महत्वपूर्ण फैसले में जिस तरीके से साथ नहीं दिया है, उसके बाद जिस तरीके से अंदर खाने से वो तस्वीरें उभर के आई थी, जब ये साफ शब्दों में कहा जाने लगा था कि अगर जदयू चाहे तो वो अकेले चुनाव लड़ रहे। इसके बाद उनके कई ऐसे नेता bjp के भी आए जिन्होंने साफ शब्दों में कहा कि अगर bjp या जदयू के बीच में जो तकरार दिखी थी उसमें कहा गया था कि दोनों पार्टियां अगर चाहे तो अपने अलग-अलग चुनाव लड़ रही है। अंदर खाने के जो नेता थे उन लोगों ने कहा था, हालांकि बड़े प्रतिनिधित्व वाले जो लोगों ने इस बात को सिरे से खारिज किया था। और सुशील मोदी ने हाल ही में जब, अ, मानसून सत्र चला उसमें भी विधान परिषद में कहा था कि हम जो लड़ेंगे चुनाव वो नीतीश के ही नेतृत्व में लड़ेंगे। लेकिन इसके बाद भी जो तस्वीरें उभर के आ रही है वो साफ शब्दों में कुछ नहीं अब तक बता रही है। हालांकि राजनीति है और हम शुरू से एक से एक चीज कहते आए हैं कि बिहार की जो राजनीति होती है ये राजनीति के सबसे ऊपर के शिखर पे लड़ा जाता है, क्योंकि यहाँ की राजनीति जो है वो अपने समय को देख करके लड़ा जाता है। नीतीश, इसके अलावा रामविलास पासवान, किसकी नाम लो, सब, सब उस तरीके के समय के साथ लड़ते हैं जब उन्हें जहां भी संभावनाएं दिखती है उस संभावनाएं में खुद को ढालते हैं और पलट लेते हैं। नीतीश भी उसी दायरे में है और इसको लालू यादव ने अपने पुस्तक रायसीना, गोपालगंज टू रायसीना में भी बड़े अच्छे शब्दों में लिखा है। तो साफ शब्द में है कि आखिर क्या कुछ होगा, क्या जदयू स्वतंत्र रूप से लड़ेगी, जिस तरीके से उन्होंने बात झारखंड में चुनाव की बात की है कि वो जो झारखंड में अकेले लड़ेंगे, क्या वो बिहार में भी अकेले लड़ेंगे या फिर एनडीए गठबंधन के साथ मिलकर बिहार में चुनाव लड़ते हैं। हालांकि एक चीज तो साफ शब्दों में जिस तरीके से कहा जा रहा है कि राजद ने तय कर लिया कि उनकी सरकार बनेगी, वो तेजस्वी की सरकार बनेगी। लेकिन क्या कुछ तस्वीरें होंगी हम सब आपको बताएंगे, हर वक्त अपडेट आपको देते रहेंगे। फिलहाल आप अगर हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे, हमारे पेज को SCRIBE करें, नोटिफिकेशन बटन दबाएं। अगर आप हमें ट्विटर पर देख रहे हैं तो हमारे हैंडल को फॉलो करें। फिलहाल मुझे और रंधीरा को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को SCRIBE करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।